हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। S23 Ultra को मैं पिछले 30 डेज से इस्तेमाल कर रहा हूँ, 28 टू 30 डेज हो चुके हैं। एक महीने का मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा है S23 Ultra का, क्या कुछ इसमें सही है और क्या कुछ यहाँ पे इंप्रूवमेंट की जरूरत है, आज इस वीडियो में आपके साथ मैं डिस्कस करने वाला हूँ। टोटल मेरा एक्सपीरियंस जो भी था इन तीस दिनों का, ये मैं आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए अगर आप एक लाख के ऊपर पैसा स्पेंड करना चाहते हो एक एंड्रॉइड फोन के ऊपर, एक एंड्रॉइड फ्लैगशिप फोन के ऊपर सैमसंग की तरफ से, तो आपको करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, क्या आपका डिसीजन सही रहेगा या डिसीजन गलत रहेगा, आपको इस वीडियो में शायद समझ में आ जाए। सबसे पहली बात यहाँ पे कर लेते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की, और इन तीस दिनों में इसके साथ मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा। यहाँ पे सैमसंग ने इस बार जो है S22 Ultra का जो डिजाइन है वही कंटिन्यू किया है, except for a few changes. ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि यहाँ पे S22 Ultra का डिजाइन अपने आप में ही काफी अच्छा था, लेकिन वहां पे जो भी कमियां थी उसको यहाँ पे सैमसंग ने सुधारा है। कैसे? यहाँ पे अगर आप साइड की तरफ देखें तो ये साइड जो है फ्लैटर है, जिसकी वजह से आपको ग्रिप इसमें काफी अच्छी आती है। तो अगर आप केस के बिना फोन को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इस फोन के साथ आप वो चीज कर सकते हैं। S22 Ultra के साथ थोड़ी मुश्किल थी, स्लिप होता था हाथों से। और यहाँ पे जो साइड्स है क्योंकि थोड़े से वाइड है और फ्लैट है, इसका जो यहाँ पे फिनिश है ये एल्यूमिनियम के ऊपर, ये काफी देखने में खूबसूरत लगता है। तो देखने में इसका लुक जो है काफी प्यारा और प्रीमियम आता है। ग्रीन कलर भी मुझे बहुत अच्छा लगा और एक रेड कलर भी आता है, वो भी मुझे काफी अच्छा लगा इसमें। और ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी भी इसकी काफी अच्छी है क्योंकि यहाँ पे सैमसंग ने गोरिल्ला ग्लास विक्टस टू का इस्तेमाल किया है। और अगर आप मेरे इस फोन को देखें तो यहाँ पे जो है कोई भी स्क्रीन प्रोटेक्टर नहीं है। एक महीना इस्तेमाल किया मैंने इसको, अपने जीन्स के पॉकेट में रखा, पैंट के पॉकेट में रखा, लेकिन इस पे कोई स्क्रैचेस वगैरह मुझे देखने को नहीं मिले। हाँ, मैंने इसको ड्रॉप तो नहीं किया, लेकिन फिर भी ये गोरिल्ला ग्लास विक्टस टू जो है बहुत अच्छा काम कर रहा है। और यहाँ पे एक और चीज मुझे अच्छी लगी कि जो स्क्रीन का जो एजेस है वो कुछ ज्यादा कर्व नहीं है, बहुत ही मिनिमम कर्व है यहाँ पे, जिसकी वजह से इसको यूज का एक्सपीरियंस काफी अच्छा होता है। तो बिल्ड क्वालिटी लुक्स के मामले में कंप्लीट थम्स अप देता हूँ सैमसंग को। हम यहाँ पे बात करते हैं हम इसके Display के बारे में, तो यहाँ पे Display जो है इसका काफी सही है, सिक्स पॉइंट एट इंचेस का यहाँ पे स्क्रीन साइज आपको मिलता है। और यहाँ पे सुपर एमोलेड Display तो है ही, साथ ही वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी है, वो भी अडेप्टिव वाला, तो आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। बहुत ही फैंटास्टिक Display है, सेवनटीन फिफ्टी निट्स की ब्राइटनेस आपको मिल जाती है, आउटडोर विजिबिलिटी कमाल की है। आप कितनी भी धूप में लेके जाओ आराम से Display जो है आपको अपनी पीक ब्राइटनेस पे सारा कुछ कंटेंट दिखाते रहेगा, आपका काम आसानी से हो जाएगा। और क्योंकि ये फोन ओवरहीट नहीं होता, इसके बारे में आगे हम बात करने वाले हैं, तो ये Display जो है आपका डिम वगैरह भी नहीं होता, जिसकी वजह से आप इसको अच्छे से यूज कर पाते हैं। और एचडीआर कंटेंट व्यू करने के टाइम पे भी इस Display की जो ब्राइटनेस है वो ट्वेल्व हंड्रेड निट्स तक चली जाती है। और इसमें वीडियो वॉचिंग का एक्सपीरियंस है, इसमें गेम्स खेलने का एक्सपीरियंस है, सारी चीजें जो है आपको फैंटास्टिक लगेगी, कोई भी मुश्किल आपको नहीं आने वाली। चाहे व्यूइंग एंगल की बात करें, चाहे कोई भी चीज की बात करें, this display is almost perfect. और क्योंकि ये पंच होल वाला Display है तो इसमें जो इंट्रूजन है कैमरा का वो भी मिनिमम है, आपको यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है कि आप एंजॉय करेंगे इसको यूज करना। S23 Ultra के अंदर आपको डुअल स्पीकर्स भी मिल जाते हैं और भाई फ्लैगशिप फोन है तो फ्लैगशिप लेवल का ही आपको ऑडियो Performance भी मिलेगा। यहाँ पे मुझे इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आई, मैंने एक बार भी इसको कोई हेडसेट के साथ वगैरह यूज नहीं किया, नॉर्मल तरीके से मैं इसको यूज किया, लाउड स्पीकर पे ही वीडियो देखता रहा। और जो यहाँ पे स्पीकर की लाउडनेस है वो आपको एक बार सुनाई देता हूँ मैं।
तो गाइस मीडिया कंजम्पशन के लिए जो फोन है ये एकदम बेस्ट फोन है, आप इसके साथ बिल्कुल भी रॉन्ग नहीं होंगे, लेंगे तो आप इस पे एंजॉय करेंगे वीडियो वॉचिंग वगैरह। अब सैमसंग ने यहाँ पे जो इंप्रूवमेंट किया है वो आया है उसके नए चिपसेट की वजह से, जो कि है Snapdragon 8 generation 2 and it is specially made for Galaxy phones. Samsung का S23 Ultra के लिए स्नैपड्रैगन ने उसको ट्वीक किया है और उसको ओवरक्लॉक किया है, जिससे आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने मिले इस फोन के अंदर। और ना सिर्फ जनरल परफॉर्मेंस बल्कि अगर आप गेमिंग भी करते हो, कुछ भी करते हो, आपको यहाँ पे परफॉर्मेंस में ड्रॉप देखने नहीं मिलेगा, काफी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस है। और यहाँ पे सबसे अच्छी चीज ये है इस प्रोसेसर की that it runs pretty cool. मतलब यहाँ पे जो वेपर चेंबर कूलिंग का इस्तेमाल किया गया है, तो आप गेमिंग के साथ साथ अगर आउटडोर में फोटोग्राफी करते हो, कुछ भी काम करते हो, तो आपको हीटिंग इशू जो है इसमें नहीं आएगा। मेरा मतलब ये तो बिल्कुल नहीं कि हाँ भाई हीट होता ही नहीं फोन, हीट तो हर फोन होता है, लेकिन हीटिंग बहुत ज्यादा कंट्रोल्ड है इसके अंदर और ओवर हीटिंग की वजह से फोन का शटडाउन होना और ये सारी चीजें आप शायद ही एक्सपीरियंस करेंगे इस फोन पे, तो काफी सही है ये चीज। और गीक बेंच के स्कोर्स की भी अगर बात करें यहाँ पे, मैं ज्यादा गीक बेंच की तरफ इंक्लाइंड रहता हूँ हमेशा, एन के स्कोर्स पे मैं इतना ध्यान नहीं देता। तो यहाँ पे गीक बेंच के स्कोर भी जो है काफी अच्छे हैं, सिंगल और मल्टी कोर का स्कोर यहाँ पे आप देख सकते हैं और जीपीयू का स्कोर भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, which is very good considering this is an Android phone. बहुत अच्छा स्कोर यहाँ पे ये फोन जो है निकाल के देता है। तो गेमिंग का परफॉर्मेंस वगैरह आपको काफी तगड़ा आता है और एज ए गेमिंग फोन भी आप इस फोन को यूज कर सकते हैं, क्योंकि सिर्फ एक गेमिंग फोन के लिए जाना बहुत ज्यादा पैसा डाल के कोई सेंस नहीं लगता मुझे। उससे बेटर है ऐसे फोन के लिए जाइए जो आपको सारी चीजें फ्लैगशिप की दे, साथ ही आपको गेमिंग परफॉर्मेंस भी तगड़ा दे। चिपसेट के साथ साथ सैमसंग ने दो और चीज यहाँ पे अच्छी रखी है। यहाँ पे जो बेस वेरिएंट का रैम है वो भी आपको बारह जीबी का देखने मिलता है और स्टोरेज भी आपको टू फिफ्टी सिक्स जीबी की देखने मिलती है। तो रैम की वजह से आपको कभी भी कमी इसमें महसूस नहीं होगी और मल्टीटास्किंग बड़े आसानी से आप कर सकते हैं और स्टोरेज की भी आपको इशू नहीं होगी। टू फिफ्टी सिक्स जीबी मेरे हिसाब से मोर देन इनफ है फॉर द बेस वेरिएंट. और सिर्फ फोन का परफॉर्मेंस ही नहीं, नेटवर्क के परफॉर्मेंस में भी आपको यहाँ पे कोई कमी देखने नहीं मिलेगी। यहाँ पे वाईफाई की बात करें या मोबाइल डेटा की, सारी चीजें फैंटास्टिक तरीके से इस फोन में चलती है। और तीस दिनों के यूजेज एक्सपीरियंस के अंदर मुझे एक भी कॉल ड्रॉप या कॉल फेलियर देखने नहीं मिला मेरे एंड से। सामने वाले के एंड से हो सकता है कॉल ड्रॉप, लेकिन मेरे एंड से मुझे कॉल ड्रॉप या कॉल फेलियर देखने नहीं मिला, which is a very good thing. अब यहाँ पे मैं Battery Life के बारे में बात कर लेता हूँ इस फोन की, जिसने मुझे काफी सरप्राइज किया है। S22 Ultra की Battery Life से मैं ऑनेस्टली खुश नहीं था, लेकिन इस फोन की Battery Life ने मुझे बहुत ज्यादा सरप्राइज किया है और इसमें बहुत अच्छी आपको Battery Life मिलेगी thanks to Snapdragon 8 generation 2 processor, जिसने हीटिंग वगैरह को काफी कंट्रोल कर रखा है और काफी एफिशिएंट प्रोसेसर है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक दिन से ज्यादा टाइम हो गया है मुझे इसको चार्ज करके, थ्री आवर्स फोर्टी मिनट्स तक का जो है स्क्रीन ऑन टाइम निकाला है मैंने इसमें, और अभी भी थर्टी परसेंट जो है बैटरी इसकी बाकी है। तो इस तरीके से काफी अच्छी Battery Life मुझे जो है इसके अंदर देखने मिल रही है, जो कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था। मुझे लगा था यार S22 Ultra जितनी बैटरी होगी या उससे थोड़ी बहुत ज्यादा, लेकिन एक्चुअली यहाँ पे सैमसंग ने बैटरी इसकी काफी बढ़ा दी है, which is a very good thing. और यहाँ पे आपको बाकी सब चीजें तो मिली जाती है, जैसे वायरलेस चार्जिंग है, रिवर्स वायरलेस चार्जिंग है, लेकिन यहाँ पे फास्ट चार्जिंग को भी सैमसंग ने बढ़ा दिया है पिछले साल के मुकाबले। यहाँ पे तकरीबन आपको 45 वॉट तक की फास्ट चार्जिंग देखने मिल जाती है। तो यहाँ पे ये फोन जो है काफी जल्दी चार्ज भी हो जाएगा, क्योंकि इसमें फाइव थाउजेंड एमएएच की बैटरी आती है जो कि काफी बड़ी है। इसको चार्ज करने के लिए फास्ट चार्जिंग जरूरी थी, जो सैमसंग ने यहाँ पे दिया है। अब यहाँ पे कैमरास की बात करें तो कैमरास ने मुझे यहाँ पे सीरियसली इंप्रेस कर दिया इस फोन के। मैंने बीच में 14 Pro Max versus S23 Ultra का एक कैमरा कंपैरिजन बनाया था, उसमें अगर आपने देखा होगा काफी जो है बड़ा इंप्रूवमेंट है पिछले साल के मुकाबले इस बार के S23 Ultra में। यहाँ पे सबसे पहले बात करता हूँ मैं फ्रंट फेसिंग कैमरा की, तो यहाँ पे आपको मिलता है 12 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा। मेगापिक्सल काउंट आपको लगेगा दूसरे एंड्रॉइड फोन के मुकाबले कम है, लेकिन ये कम नहीं है, बहुत ही अच्छी फोटोज निकाल के देता है। और as compare to any other phone इसकी सेल्फीज जो है मुझे बहुत ज्यादा अच्छी लगी। इसकी जो पोर्ट्रेट सेल्फीज है ये भी काफी कमाल की आती है, एज डिटेक्शन वगैरह फैंटास्टिक है इसका। वीडियोस भी अगर आप फ्रंट फेसिंग कैमरा से लेते हो तो बहुत अच्छी और स्टेबल वीडियोस निकाल के देगा। रियर फेसिंग कैमरास की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको चार कैमरास मिल जाते हैं, बारह मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड, टू मेगापिक्सल का मेन सेंसर, टेन मेगापिक्सल का टेन एक्स ऑप्टिकल जूम और टेन मेगापिक्सल का थ्री टाइम्स ऑप्टिकल जूम। ये जो रियर फेसिंग कैमरास है एक से बढ़ के एक कैमरास यहाँ पे सैमसंग ने इस्तेमाल किया है। सारे कैमरास से आप फोटोज जो है बहुत ही क्रिस्प निकाल सकते हैं और पोर्ट्रेट फोटो जो है बहुत ही कमाल की आती है इनकी। तो यहाँ पे पोर्ट्रेट फोटोग्राफी के अंदर सैमसंग ने काफी सही काम किया है, एज डिटेक्शन वगैरह यहाँ पे भी फैंटास्टिक है। रही बात नॉर्मल फोटोज की, तो यहाँ पे आपको जो 200 मेगापिक्सल का सेंसर देखने मिलता है, अगर आप इमेज लेने के बाद, एक फोटो लेने के बाद उसको बहुत ज्यादा जूम करना चाहते हैं तो ये जो सेंसर है आपके बहुत ज्यादा काम आ जाएगा। चाहे आप कितना भी जूम करें आपकी इमेज फटती नहीं है इसमें। अगर आपको बहुत बड़ा कोई बैनर वगैरह बनाना है, आपको एडवर्टाइजिंग का कुछ काम करना है या फोटो लेके प्रिंट करना है आपको, तो वो काम इस सेंसर से आप बहुत जबरदस्त तरीके से कर सकते हैं। रही बात इसके ऑप्टिकल जूम की, तो ये काफी फेमस है, आप जानते ही चांद तक की फोटो आप इससे निकाल सकते हैं, जो कि काफी कमाल की निकाल देता है। बाकी इसका जो टेन एक्स जूम है, अगर आप ऑप्टिकल रेंज जो है इसकी जूम की उसमें यूज करेंगे तो बहुत फैंटास्टिक है। उसके बाद हंड्रेड एक्स तक जूम करेंगे तो इमेज तो डेफिनेटली हंड्रेड एक्स डिजिटल जूम जब आप कर लेंगे उसमें तो इतनी अच्छी आने वाली नहीं है, फिर भी बहुत दूर के ऑब्जेक्ट की जो फोटोज है ये काफी जबरदस्त तरीके से निकालता है। और रही बात इसके मैक्रो मोड की, तो मैक्रो मोड के फोटोज भी काफी जबरदस्त निकालता है, अपने कॉम्पिटिशन से काफी बेटर फोटोज ये मैक्रो मोड में आपको निकाल के देगा, ये बात तो पक्की है। नाइट फोटोज की अगर बात करें तो ये भी काफी कमाल निकल के आती है, मुझे एक भी शिकायत जो है इसमें महसूस नहीं हुई, बहुत अच्छे नाइट फोटोज निकाल के देता है। और नाइट की फोटो जो है आपको नाइट जैसी लगेगी, रात को दिन नहीं करेगा, which is a very good thing, जैसी है वैसी दिखनी चाहिए फोटो। अब यहाँ पे इसके वीडियोस की बात कर लेते हैं तो फ्रंट फेसिंग कैमरा की जो वीडियो है बहुत ज्यादा स्टेबल है। फ्रंट फेसिंग कैमरा से आप व्लॉग वगैरह करते हो तो काफी स्टेबल आपको वीडियो निकल के आएगी। और पोर्ट्रेट मोड भी जो है इसकी फ्रंट फेसिंग कैमरा की वीडियो का वो काफी फैंटास्टिक है। रही बात रियर फेसिंग कैमरा की, तो यहाँ पे पहले के मुकाबले सैमसंग ने स्टेबलाइजेशन में तो बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट कर दिया है, लेकिन अभी भी मुझे ऐसा लगता है कि रियर फेसिंग कैमरा से जो वीडियोस आप निकालते हो इसमें थोड़ी और स्टेबलाइजेशन में इंप्रूवमेंट की जरूरत है। लेकिन अगर आप सुपर स्टेडी मोड इस्तेमाल करते हो then you will get fantastic stabilization, लेकिन थोड़ी सी इमेज क्वालिटी वहां पे ड्रॉप हो जाती है। रियर फेसिंग कैमरा की जो वीडियोस है उसके अंदर, लेकिन एक चीज यहाँ पे सैमसंग ने इंप्रूव किया है which is a very good thing, कि अब आप सुपर स्टेडी मोड के अंदर भी 4K resolution में वीडियोस निकाल सकते हैं। पहले ये 1080p पे रेस्ट्रिक्टेड था। और यहाँ पे आप 8K videos भी ले सकते हो, और 8K video में भी एक इंप्रूवमेंट है कि यहाँ पे आप 8K 30 FPS पे वीडियो ले सकते हो। और यहाँ पे रोलिंग शटर जो है ये सैमसंग ने ऑलमोस्ट एलिमिनेट कर दिया है। 8K के अंदर रोलिंग शटर बहुत ज्यादा होता था 24 FPS पे, लेकिन अभी उसको काफी हद तक रिड्यूस कर दिया है, तो यहाँ पे थोड़ी सी यूजेबल हो जाती है फुटेज। फिर भी मैं प्रेफर करूंगा 4K 30 और 4K 60 FPS इस कैमरा के ऊपर। रही बात रियर फेसिंग कैमरा की पोर्ट्रेट वीडियो की, तो यहाँ पे मुझे एक कमी लगी इस फोन के अंदर, वो ये है कि अगर आपका सब्जेक्ट मूविंग है तो बार बार आपके सब्जेक्ट के फेस पे जो है ये ब्लर करते रहेगा, फोकस डी फोकस वाला खेल जो है यहाँ पे चलता रहेगा, जो यहाँ पे थोड़ा सा मुझे डिसअपॉइंटिंग लगा। लेकिन ये एक सॉफ्टवेयर ट्वीक के जरिए से सैमसंग बड़े ही आसानी से फिक्स कर सकता है। अब Hardware Features जो इस फोन के मुझे बहुत अच्छे लगते हैं वो है इसका एस पेन जो कि काफी अच्छे तरीके से काम करता है। इसमें तो नो डाउट एस पेन जो है काफी टाइम से सैमसंग के फोन्स में आ रहा है, आपके फोन के अंदर ही रहता है, जब चाहे इसको निकाले, अपने नोट्स ले ले, जब चाहे आप इसका अलग अलग तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके जो एयर जेस्चर्स है, एयर कमांड्स है, इससे आप सेल्फी ले सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं। ये काफी सही चीज है। और दूसरी चीज, इसका जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है इन डिस्प्ले वाला, वो भी मुझे काफी सही लगा और काफी इसमें इंप्रूवमेंट भी लगा, काफी फास्ट और एक्यूरेट है। बहुत कम टाइम ऐसा होगा कि शायद आपका फिंगरप्रिंट ये रीड ना करे, अदरवाइज ये मैक्सिमम टाइम रीड भी कर लेता है और काफी फास्ट आपके फोन को अनलॉक भी कर देता है। सैमसंग के जो फोन होते हैं गाइस, इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर फीचर्स, यूजर इंटरफेस, ये काफी कमाल का होता है, खास करके इनके फ्लैगशिप फोन्स के अंदर। और S23 Ultra is no different. यहाँ पे वन UI 5.1 चल रहा है ओवर एंड्रॉइड 13 और ये काफी कमाल का एक यूजर एक्सपीरियंस आपको देगा। आपको सारे यूजफुल फीचर्स इसके अंदर देखने मिल जाएंगे। और मेरा सबसे फेवरेट यूजफुल फीचर जो इसमें मुझे लगता है वो है कॉल रिकॉर्डिंग। आप किसी का भी कॉल जो है अपनी सेफ्टी के हिसाब से रिकॉर्ड कर सकते हो और ये बहुत यूजफुल फीचर रहता है। खास करके मेरी जो लाइन है, इससे क्या बात हुई याद नहीं रहता तो जाके फटाफट सर्च कर लिया वो कॉल, रिकॉर्ड सुन के जो है वो चीज रिकॉल करके मैं अपने नोट्स बना सकता हूँ या जो भी काम मुझे करना है वो कर सकता हूँ। स्प्लिट स्क्रीन मल्टीटास्किंग भी है, जिसका मैं पर्सनली बहुत ज्यादा यूज नहीं करता, लेकिन मैंने बहुत ज्यादा लोगों को देखा है यूज करते हुए। ऊपर एक टैब, नीचे एक टैब, अलग अलग एप्लीकेशन आप ओपन करके रख सकते हो। और यहाँ पे मेरा सबसे फेवरेट फीचर भी इस फोन का जो कि है सैमसंग पे, इसमें मैं अपने क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड सारे ऐड करके रख सकता हूँ और टैप टू पे कर सकता हूँ एनएफसी के जरिए से किसी भी पॉइंट ऑफ सेल मशीन पे। तो ये काफी सिक्योर और एक अच्छा मेथड है, कोई कार्ड्स कैरी करने की भी जरूरत नहीं है। फिर सैमसंग का सिक्योर फोल्डर मिल जाता है, जिससे आप अपने फोल्डर्स को सिक्योर कर सकते हो, नॉक्स सिक्योरिटी मिल जाती है। तो काफी अच्छे फीचर्स आपको इस फोन में मिल जाते हैं और फीचर्स की कोई कमी नहीं है, जितना चाहे उतना आप कस्टमाइज कर सकते हैं। तो इससे आप हैप्पी, कोई इसमें मुश्किल आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी। अब आखिर में बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी प्राइसिंग के बारे में, जो कि स्टार्ट होती है तकरीबन one lakh twenty five thousand rupees से, लेकिन आप ऑफर्स के साथ कम में उसको हासिल कर सकते हैं, that is a different thing. लेकिन एक लाख पच्चीस हजार का प्राइस क्या सैमसंग के S23 Ultra के लिए वर्थ इट है या नहीं, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। मैंने जितनी बातें आपको बताई है मेरे एक्चुअल यूजेज जो एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से मैंने बताया, जिसमें मुझे ये फोन एक ऑलमोस्ट परफेक्ट एंड्रॉइड फोन लगा। मतलब कुछ कमियां तो है डेफिनेटली, कोई भी फोन परफेक्ट ना होता है ना हो सकता है कभी भी, लेकिन फिर भी ये फोन जो है सारे बॉक्सेस को टिक करते चले जाता है except for a few things जो मैंने आपको वीडियो में बता दी है। तो क्या आपको फोन लेना कंसिडर करना चाहिए? अगर आपके पास पैसा है तो बिल्कुल हाँ, पैसा नहीं है तो बिल्कुल ना, क्योंकि अगर आपके पास पैसा नहीं है आप ईएमआई पे जाएंगे, लोन पे जाएंगे, अपने पे बर्डन डालेंगे, that is not a good thing. लेकिन अगर आपके पास पैसा है आप अफोर्ड कर सकते हो बेस्ट से बेस्ट चीज, तो इससे बेस्ट आपको एंड्रॉइड स्मार्टफोन देखने नहीं मिलेगा। तो S23 Ultra डेफिनेटली इस साल का मुझे सबसे बेस्ट एंड्रॉइड फोन लगा। और अगर आप एक एंड्रॉइड फोन लेना चाहते हो और आपका बजट अच्छा खासा है तो इससे बेटर फोन आपको देखने नहीं मिलेगा मार्केट में। आप बताइए S23 Ultra के बारे में आपके क्या थॉट्स है, क्या आपने उसको लिया है, क्या यूज किया है, क्या किसी के हाथ में देखा है या गैलरी में जाके चेकआउट किया है, जो भी आप सोचते हैं मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.